Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे कार सर्विसिंग का लोगो। पहले हमें एक पेज लेना है, उसके बाद हमें पेन टूल लेना है। तो गाइस ध्यान देना है, हमें जो पेन टूल है हम इसके आउटलाइन बनाएंगे पेन टूल से। पहले इसका हम आउटलाइन ड्रॉ कर लेते हैं पेन टूल से। और ध्यान रखिए गाइस, जहाँ पे डॉट है वहाँ पे अल्ट दबा के आप क्लिक करोगे तो हमारी जो आउटलाइन है वहीं से ही स्टार्ट होगी। उसके बाद हमें नीचे भी सेम करना है, इसको ऊपर और खींचेंगे जिससे हमारा एक शेप बन गया है। अब सेकेंड वे में सेम करना है, यहाँ पे टच करना है और नीचे को राउंड करना है। फिर यहाँ पे क्लिक करके इसको हम राउंड कर सकते हैं। जितना अच्छा होगा जब आप अल्ट दबा के क्लिक करके करोगे उतना अच्छा आपका जो लाइन होगा वो ड्रॉ होगा। नीचे वाले हम सेम करेंगे। ये आपको मैं इसलिए बता रहा हूँ पेन टूल से ड्रॉ करके कि आपको पता चले कि हम पेन टूल का यूज कैसे करते हैं। किसी भी इमेज का आउटलाइन या कोई भी पार्ट हमें कटिंग करना हो तो वो हम कैसे कर सकते हैं CorelDRAW में पेन टूल से मदद से। यहाँ भी सेम करेंगे हम, यहाँ पे क्लिक करके इसको हल्का राउंड करेंगे, अल्ट के साथ फिर क्लिक करेंगे इसको और फिर इसको हल्का सा राउंड कर देंगे। हमारे नीचे का जितना भी बेस था सबको हमने ड्रॉ कर लिया है। अब हम जो टॉप का जो मीटर है इसको भी हम पेन टूल की हेल्प से उससे भी हम उसको हम ड्रॉ कर लेंगे। इसमें भी सेम करेंगे। जितना अच्छा हमें पेन टूल चलाना आएगा CorelDRAW में या किसी भी सॉफ्टवेयर में, हम पेन टूल का सबसे इजी और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण यूज होता है किसी भी ग्राफिक के डिजाइनिंग में। जितना अच्छा आपको पेन टूल का यूज़ करना आ जाएगा उतना अच्छा आप क्रिएटिव या डिज़ाइन बना सकोगे। तो गाइस यहाँ पे हल्का हल्का इसको ऊपर नीचे कर लेंगे शेप टूल के हेल्प से। तो गाइस देखिए हमने सारा लाइन ड्रॉ कर लिया और उस वाली इमेज को हमने कर दिया डिलीट। अब इस आउटलाइन में हम कलर फिल करेंगे जैसे कि उस वाले इमेज में था। यह कलर आप अपने थीम से भी यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको कलर यूज़ करना हो।
गाइज इसको बताने का मतलब यह है कि हमें किसी भी इमेज का अगर हमें वो पार्ट कट करके उसको वेक्टर ग्राफिक करना हो तो हम पेन टूल के हेल्प से उसे वेक्टर ग्राफिक कर सकते हैं। फिर हम लेंगे ग्रेडियंट, इसमें हल्का सा कलर डालेंगे, डार्क और लाइट, इसमें भी सेम करेंगे हम। फिर ऑल सेलेक्ट करके इसका हम जो आउटलाइन है उसको हम रिमूव कर देंगे। आउटलाइन रिमूव कैसे होता है, हम पहले ऑल को सिलेक्ट किया और जो क्रॉस का निशान है नीचे कलर के पास, वहाँ पे जाकर अगर जाके आप राइट क्लिक करोगे तो आउटलाइन वहाँ का हट जाएगा। तो गाइस इसमें भी हम सेम कलर फिल करेंगे। अब इस वाले में हल्का सा हम रखेंगे सिल्वर प्लेस का हम जो डॉट है उसको हम हटा देते हैं। इसमें भी हम डालेंगे ग्रेडियंट, तो इसमें हम हल्का लगेंगे लाइट, जो हमारा नीचे येलो है, और यहाँ पर रखेंगे हम ब्लैक एंड वाइट। तो यहाँ भी हम रखा हल्का सा लाइट, और यहाँ पर रखेंगे, यहाँ पर रखेंगे इसको थोड़ी आगे ले जाके, यहाँ पर बिल्कुल हमारा ब्लैक हो चुका है, यहाँ पर हमारा वाइट है। इसको भी हम कर देंगे ब्लैक, जैसे फ्रंट और बैक दोनों ब्लैक में थोड़ा डार्क रहे, और इसका भी हम आउटलाइन रिमूव कर देंगे। इसमें भी हम सेम करेंगे, पहले इसके शेप टूल से हल्का शेप चेंज कर लेंगे हम। इस पर क्लिक करके इसको ड्रॉ करेंगे तो इसका जो बेस होगा वो अलग से ड्रॉ हो जाएगा। हमें याद रखना है कि जो भी हम लाइन को मूव करें तो हम उसको हम लॉक करके करें। लॉक यहाँ से होता है, यहाँ से लॉक करके करेंगे इसका फ़ायदा क्या होता है कि जो भी लाइन हमें जहाँ से ड्रॉ करनी है बस वही लाइन वहाँ से मूव होगी, अदर कोई सी लाइन वहाँ से मूव नहीं होगी। इसमें भी सेम करना हमें, पहले कंट्रोल जेड कर लेंगे, फिर हमें वही सेम लेना है, ग्रेडियंट डालना है इसमें भी। इसमें हमने पेसिंग में पहले वाइट रखा है, फिर डार्क रखा हल्का सा, फिर हमने वाइट रखा और यहाँ पे हल्का सा हमने ब्लैक रखा।
इस वाले में सेम करेंगे। इसमें हम डालेंगे ऑरेंज जो हमने स्टार्टिंग में डाला था। अगर आपको किसी भी कलर को उसी बॉक्स में फिल करना हो तो एक शॉर्ट की भी होता है, कंट्रोल are करोगे तो ऑटोमेटिक जो कलर आपने किसी और में डाला होगा ग्रेडियंट, वो उसमें भी फिल हो जाएगा। तो हमने सबका आउटलाइन हटा दिया। उसके बाद हमें लेना है सर्कल। सर्कल को हम कंट्रोल के साथ ड्रॉ करेंगे तो उसका फ़ायदा ये होता है उसकी जो साइज होती है वो, वो बिल्कुल इक्वल रहेगी, साइज में कोई चेंज नहीं होगा। फिर हमें एडिट में जाना है, वहाँ पे कंट्रोल सी और कंट्रोल we. अब माउस कीबोर्ड से भी शॉर्ट की होता है, कंट्रोल सी और कंट्रोल we करोगे तो कीबोर्ड से भी कॉपी एंड पेस्ट हो जाता है। फिर हमें स्मार्ट फिल टूल लेना है और इसे हम कलर फिल कर देंगे। इसको हमने रखा ब्लैक, या कलर चेंज करना वो अपने अकॉर्डिंग में कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे कि इसमें मैंने रखा ऑरेंज, अब इसमें मैं भी थोड़ी सी ग्रेडियंट डाल दूंगा। ऊपर हल्का लाइट रखा है और नीचे हल्का सा डार्क। और इसका जो आउटलाइन है यहाँ से मैं रिमूव कर दूंगा। फिर यहाँ से मैं लूँगा पेन टूल, या पेन टूल की जगह आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हो, रेक्टेंगल भी ले सकते हो आप। उससे भी आपका जो हमें टायर की जो लाइनिंग होगी वो बनाने के लिए, या पेन टूल से भी कर सकते हो या आप रेक्टेंगल से भी कर सकते हो। अब गाइस इसको मुझे कर्व करना हो तो अरेंज में जाके कर्व कर सकते हो, कन्वर्ट टू कर्व, या फिर कंट्रोल क्यू करोगे आप कीबोर्ड से तो वहाँ से भी कर्व हो जाएगा। फिर हमने शेप टूल लिया तो इसके हम शेप को ज़्यादा करेंगे नीचे वाले पोर्शन को, और जो ऊपर का जो पोर्शन है उसको हल्का सा हम कम ही रखेंगे। तो यहाँ से इसको हम बॉटम कर देंगे, इसको हम सेंटर कर देंगे। गाइस इस पर डबल क्लिक करोगे तो एक छोटा सा राउंड आएगा, और जहाँ से भी आपको उसको राउंड करना हो वहाँ आप करोगे माउस से, जब आप राइट क्लिक करोगे तो डुप्लीकेट हो जाएगा, और कंट्रोल are करोगे तो ये रिपीट हो जाएगा। अब इस पर भी हम डालेंगे ग्रेडियंट, जो भी आपको ग्रेडियंट डालना हो वो आप डाल सकते हो।
हमने यहाँ पे वाइट रखा और यहाँ पे हमने रखा ब्लैक, फिर यहाँ पे वाइट, तो इसके पोर्शन बढ़ा दिया हमने। इसमें हमें सेम करना तो कंट्रोल are करोगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे वो कलर फिल हो जाएगा। फिर सबको सिलेक्ट कर लेना है और इसका आउटलाइन है वो राइट क्लिक करोगे तो आउटलाइन वहाँ से रिमूव हो जाएगा। फिर हमें सर्कल लेना है, इसको हम सेंटर करेंगे। सेंटर कैसे करते हैं, जिस भी ऑब्जेक्ट को आपके अंदर सेंटर करना हो उसको दोनों को सिलेक्ट करके सी और ई जब आप कीबोर्ड से दबाओगे तो ऑटोमेटिक वहाँ पे सेंटर हो जाएगा। इस पर भी हम ग्रेडियंट डालेंगे, थोड़ा डार्क रखेंगे नीचे वाले पोर्शन को। अब इसका भी हम यहाँ से आउटलाइन रिमूव कर देंगे। फिर सबको सिलेक्ट करना है और उसको ग्रुप कर लेना है कंट्रोल जी से। एक शॉर्ट की भी होता है, कीबोर्ड से आप कंट्रोल जी करोगे तो वो ग्रुप हो जाएगा। फिर इसके हमें कॉपी करना हो, पहले हम कंट्रोल ग्रुप कर लेंगे इसे कंट्रोल जी से, फिर एडिट में जाके यहाँ पे हम कॉपी पेस्ट कर लेंगे, इसको हल्का सा ऊपर रखेंगे हम। फिर all select, guys control A करोगे तब भी ऑल सेलेक्ट हो जाता है, वहाँ से भी जाके आप कर सकते हो या फिर आप माउस से भी ड्रॉ करके इसको ऑल सेलेक्ट कर सकते हो। गाइस देखिए यहाँ पे मैंने पहले कुछ टेक्स्ट अपना टाइप कर रखा है, पहले मैं इसकी सेटिंग कर लूँगा। डबल क्लिक करोगे जो भी आपका पेज का साइज होगा वो ऑटोमेटिक वहाँ पे एक बॉक्स बन जाएगा। मैंने बैकग्राउंड में ब्लैक रखा है। यहाँ देखिए मैंने कुछ टेक्स्ट पहले टाइप कर रखा है। अब इस टेक्स्ट को पहले मैं तो थोड़ा लार्ज कर लूँगा। फिर जो भी आपको फ़ॉन्ट साइज रखना है, जो भी आपको फ़ॉन्ट रखना है वो आप टेक्स्ट का फ़ॉन्ट रख सकते हो। जो पहले वर्ड उसको कैपिटल कर लोगे, शिफ्ट के साथ एस प्रेस करोगे तो वो कैपिटल हो जाएगा। यहाँ मैंने एंटर मार दिया और इसको मैं सेंटर कर दूंगा टेक्स्ट को। फिर हमें जाना है अरेंज में, वहाँ पे हम इसको ब्रेक कर दिया है। ब्रेक करने का एक शॉर्ट की होता है, कंट्रोल के से भी आप इसको ब्रेक कर सकते हो।
यहाँ से अनग्रुप कर लेंगे। जो सर्विस उसको हमने हल्का छोटा रखा है और कार को भी हल्का सा हम दबा देंगे नीचे। अब इसमें भी हम सेम करेंगे, इसमें भी हम डालेंगे कलर फिल करेंगे। या आप सिंगल कलर भी फिल कर सकते हो या आप ग्रेडियंट के हेल्प से भी वहाँ पे कलर फिल कर सकते हो। जो भी आपको कलर रखना हो वो आप रख सकते हो। तो हमने सबको हमने वाइट ही रखा है, हल्का हल्का कहीं हमने ब्लैक ब्लैक थोड़ा सा इसमें कलर मिक्स कर दिया है। अब सर्विस पे भी हम सेम करेंगे, पर इसका हम कलर रखेंगे हल्का चेंज। हमने दोनों साइड डार्क रखा है, अब बीच में हल्का सा उसको हम लाइट रखेंगे। तो गाइस देखिए यहाँ तक हमारे बन, बन के रेडी हो चुका है। इसमें कुछ और हम अलग से आपको इफेक्ट दिखाएंगे जो आप कर सकते हो अलग से। यहाँ पे इसको हम कर्व कर लेंगे। इसका हम आउटलाइन देना हमें, हमने आउटलाइन गाइस कैसे फिल किया, अगर आपको किसी पे भी आउटलाइन देना है तो आप जो भी यहाँ पे नीचे आपका कलर है वहाँ पे जाके अगर जाके आप राइट क्लिक करोगे तो वहाँ का आपका आउटलाइन में कलर फिल हो जाएगा ऑटोमेटिक। इसको हल्का ऊपर कर लेते हैं, फिर एडिट में आके कॉपी एंड पेस्ट, और इसको माउस से अगर आप नीचे ड्रॉ करोगे कंट्रोल के साथ तो ऑटोमेटिक वहाँ पे वो ड्रॉ हो जाएगा। या आप जाके मेरिट का ऑप्शन होता है वहाँ पे जाके आप उसको बॉटम अलाइन कर सकते हो। तो गाइस मैं आपको दो तरीके दिखाऊंगा, आप ऐसे भी कर सकते हो, पर ऐसे हमारा बिल्कुल सेट नहीं बैठ रहा है तो ऐसा ट्राई मत करना है, क्योंकि जो हमने इसमें जो पावर क्लिप कर रखा है वो नहीं हो रहा है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले हम ग्रुप करेंगे और इसकी जो टायर है उसको हम कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी कंट्रोल we से कॉपी कर सकते हो, या आप जाके एडिट में जाके भी कंट्रोल सी और कंट्रोल we कर सकते हो। इसमें भी हम सेम प्लेस में जाएंगे बिट मैप पे, वहाँ पे कन्वर्ट टू बिट मैप करेंगे, फिर इसी का हम कॉपी एंड पेस्ट कर लेंगे क्योंकि दोनों हमारा सेम ही है। फिर हम लेंगे ट्रांसपेरेंसी टूल और इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है उसको हम कम कर देंगे।
जितना भी आपको रखना हो आप उतना अपने अकॉर्डिंग उसको आप रख सकते हो। मैंने इसे को फिर दोबारा कॉपी पेस्ट कर लिया, उसको डिलीट मार दिया। अब राइट क्लिक करके इसको हम पावर क्लिप कर देंगे, जिससे वो उसको अंदर फिट हो जाए। तो गाइस आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।